Hey guys welcome back to my YouTube channel. तो आज हम Dragon God सीरीज को फिर से कंटिन्यू करने जा रहे हैं। तो जैसे कि हमने प्रीवियस एपिसोड में देखा था, जुजू बोलती है कि एक्चुअली मैं इंसान किसी के फेवर को रिटर्न करने के लिए बनी थी। तो एपिसोड नंबर 155 की स्टार्टिंग होती है। जुआनी बोलता है फेवर को रिटर्न करने के लिए बने थे तुम इंसान, मतलब कुछ अच्छा हुआ और वही रिटर्न करना किसी को लाइक that. मुझे पता तुम समझदार हो, तुम समझ जाओगे। जुजू बोलती है एक्चुअली मुझे मेरे पेरेंट्स थे और क्लैन के मेंबर्स थे, उनको deep sea demon whale king ने मार दिया था। जब मैं बहुत ज़्यादा दुखी थी और किसी की नीड में थी तो एक इंसान आया मेरे सामने, वो ह्यूमन फॉर्म में ट्रांसफॉर्म हो गया और उसने फिर deep sea demon whale king के साथ फाइट की और फाइनली उस ओपोनेंट को मार दिया मेरे पेरेंट्स और पीपल को अवेंज करने के लिए। उसके बाद मैंने कल्टीवेट करना स्टार्ट कर दिया। मैं बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग बनना चाहती थी, मैं ह्यूमन भी बनना चाहती थी क्योंकि ह्यूमंस मेरे को पावरफुल लगते थे। मैं उस इंसान को फाइंड करना चाहती थी जिसने deep sea demon whale king को मारा था। मैं रिपे करना चाहती थी इस काइंडनेस को। प्रोसेस की ट्रांसफॉर्मेशन में जो मेमोरीज थी मेरे पास की वो कुछ ज़्यादा पेनफुल थी, इसीलिए मैं काफ़ी ज़्यादा चीज़ें भूल गई थी। मुझे फिर एज अ ऑर्फन रेस्क्यू किया गया और बाद में मैं नाना को मिली और बाकियों को मिली। तो मैं याद है गाइस, तो हाँ इसकी याददाश्त चली गई थी, इसे धीरे धीरे याद आया बाकी सब कुछ। जॉनी बोलता है क्या तुमने अपने बेनिफैक्टर को फाइंड किया, मतलब इतने ज़्यादा सालों में तुम काफ़ी ज़्यादा सालों से प्रैक्टिस कर रहे हो, मुझे लगता है कि वो जिंदा नहीं होगा। बाइजुजू बोलती है नहीं, वो अभी भी अलाइव और मैंने उसे फाइंड कर लिया है। बाइजुजू जॉनी के नोज को टच करती है और बोलती है कि किसी मतलब गॉड ने मेरे को चांस दे ही दिया रिपे करने के लिए उसको, मैं उसे तो रिपे नहीं कर सकती हूँ पर मैं उसके सन को रिपे कर सकती हूँ। जॉनी बोलता है तुम्हारा मतलब तुम्हारा जो बेनिफैक्टर है वो अंकल ली है। फिर हमें बताया जाता है कि जो हिस्टोरिकल रिकॉर्ड थे उसके अकॉर्डिंगली दस हजार साल पहले टांगवुलिन ने ह्यूमन आर्मी को आगे की तरफ लेके गया था वो, और उसने होली स्पिरिट कल्ट के साथ फाइट की थी और Abyss Plane के साथ भी, और लास्ट में उसने होली स्पिरिट कल्ट के लीडर को डिफीट कर दिया था। तो अच्छा deep sea demon whale king था जो बाइजुजू का एनिमी था एक्चुअल में। जुजू बोल रही होती है मैं काफी ज्यादा खुश हूँ तुम्हारे साथ रह के, मैं सच्ची मुझे तुम्हें कुछ ज्यादा लाइक करती हूँ और तुम ऊपर से मेरे बेनिफैक्टर के सन हो। जॉनी बोलता है कि मुझे तुम्हारे रोना मतलब अच्छा नहीं लगता है, इससे ज्यादा मुझे तुम्हारी स्माइल पसंद है। जुजू बोल रही होती है हाँ मैं कुछ ज्यादा ही हैप्पी हूँ। फिर हमें दोबारा यू इन लोगों का घर दिखाई देता है। वो बोल रहा होता है कि तुम्हारी जजमेंट बिल्कुल सही है, जुजू का टैलेंट कुछ ज्यादा हाई है, जो अब्जॉर्ब Dragon power है वो भी डाइजेस्ट कर ली है उसने पूरे तरीके से। वो जो होता है उसका फादर वो बोलता है इतना ज्यादा जल्दी। यू इन लो बोलता है अगर मैं तुम्हें सही तरीके से बोलूँ तो मैं सच्ची मुझे उसे कुछ ज्यादा लाइक करता हूँ, अगर वो मुझे शादी करने के लिए तैयार हो जाएगी तो वो फिर कम्प्लीटली हमारी फैमिली की हो जाएगी, तो इसीलिए मैं मांगना चाहता हूँ तुमसे क्वालिफिकेशन ताकि मैं उसको परस्यू कर सकूँ, मतलब उसके पीछे जा सकूँ। उसका फादर बोलता है कि मेरे कोई ऑब्जेक्शंस नहीं है, पर क्या तुम श्योर हो कि तुम उसे अपने प्यार में गिरा सकते हो? यू लो बोलता है कि तुम चिंता मत करो, मैं श्योर हूँ कि मैं कर सकता हूँ। वेल गलत फहमी में ब्रो तू। वो बोलता है ऐसे तुम्हारा सन कल्टीवेशन में अच्छा नहीं है, पर अपर ड्रैगन क्लैन में जितना मेरा अपीयरेंस और करेक्टर है मैं काफी ज्यादा फेमस हूँ। अगर तुमने मुझे रोका नहीं होता तो जो तीन मेजर फैमिलीज थी टियानलोंग सिटी में वो मेरे पीछे पड़ गई होती मेरे से शादी करने के लिए। उसका फादर गुस्सा गुस्सा होता और बोलता है क्या तुम बेवकूफ हो, वो तुम इसी तरीके से कर पा रहे थे क्योंकि तुम फैमिली रिसोर्सेज का एक तरीके से यूज़ कर रहे थे, मतलब बैकग्राउंड वगैरह लाइक। अब बकवास करना बंद करो, जुजू को जल्दी से यहाँ पे बुलाओ और देखो कि उसका ब्रेक थ्रू कैसा हुआ है। यू लो बोल रहा होता है ठीक है। फिर हमें एक घंटे के बाद का सीन दिखाई देता है। जुजू वहाँ पे आ जाती है, बोलती है कि ग्रीटिंग गॉड फादर, जो तुमने मेरे को रूम दी है वो बहुत ज़्यादा कंफर्टेबल था, वहाँ पे लाइफ एनर्जी भी काफ़ी थी और मैं मतलब एकदम से ही बॉटल नेक पे पहुँच गई थी बिना उसे रियलाइज़ किए भी। अब मैंने पूरी तरीके से अपने ब्रेक थ्रू को कंप्लीट कर लिया है। मैं इस फीलिंग को कुछ ज़्यादा पसंद कर रही हूँ स्ट्रॉन्ग बनने के। मेरी बॉडी भी बड़ी बन गई है पहले से। वेल ड्रैगन बॉडी की बात हो रही है गाइस। ये उन लोगों को फादर बोल रहा होता है कि जो बॉडी साइज होता है ड्रैगन क्लैन का वो डायरेक्टली स्ट्रेंथ के प्रोपोर्शन में होता है। इसका ये मतलब है, इसका ये चीज़ ये प्रूव करती है कि तुमने इंप्रूव किया दोबारा। पर बात यह है ना कि अपने रेलम को इंक्रीज करना बिना अपनी पावर को मास्टर किए ये अच्छा नहीं होगा फ्यूचर के लिए। फ्यूचर के लिए अच्छा नहीं, तुम समझ रहे हो मेरा कहने का क्या मतलब है? ये लो, ये तुम्हारी है, ये ट्रेनिंग मेथड है ड्रैगन नाइट्स का, ये बस बेसिक मेथड है जो तुम्हारी हेल्प करेगा तुम्हारी पावर को कंट्रोल करने के लिए। जुजू उस मेथड को पकड़ लेती है और बोलती है शुक्रिया फादर। वो बोलती है फादर तुम कुछ ज़्यादा काइंड हो, पर मैंने कुछ छुपाया तुमसे, मेरे को कुछ ज़्यादा बुरा लग रहा है, क्या तुम मुझे माफ़ कर दोगे? वो बोलता है कि मैं तुम्हें कैसे ब्लेम कर सकता हूँ, बताओ मुझे क्या हुआ। जुजू बोलती है एक्चुअली में मेरी एक सिस्टर भी है, उसने भी ड्रैगन ट्रांसफॉर्मेशन को एक्सपीरियंस किया है। बात है कि वो कुछ ज़्यादा चिंता में थी पहले, तो इसीलिए मैंने तुम्हारे ऑफर को एक्सेप्ट किया। मेरी जो सिस्टर वो एक्चुअली मेरे से ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है और बेटर है मेरे से, पर उसकी पर्सनैलिटी ज़रा भी अच्छी नहीं है। वो कुछ ज़्यादा एक तरीके से घमंडी बोल सकते हैं वैसी है, दूसरों को ज़्यादा ट्रस्ट नहीं करती है। अगर वो यहाँ पे आएगी तो मुझे लगता है तुम उससे भी काइंड हो गए है ना, मतलब प्यार से बात करोगे, वो भी पक्का फ्यूचर में स्ट्रॉन्ग बनेगी और तुम्हारी हेल्प करेगी। ये लोग सोच रहा होता सिस्टर, उसका फादर सोच रहा होता ड्रैगन ट्रांसफॉर्मेशन, पर दोनों के अपने अपने प्लान्स हैं। ये लोग बोल रहा होता है क्या वो ब्यूटीफुल है, उसका फादर बोल रहा होता है ऑफकोर्स हमारा जो रॉयल डोर है वो किसी भी ड्रैगन के लिए ओपन है हर टाइम। गाइस दोनों बाप बेटे एक पावर के लिए और एक लड़की के लिए पागल है। Feeling sad for Juan you guys. Juju बोल रही होती है कि ये तो ग्रेट है, वो डीप सी स्नेक क्लैन की है और अगर टैलेंट की बात करें तो वो मेरे से ज़्यादा अच्छी है। यू लो बोलता है कि वो तुमसे स्ट्रॉन्ग तो है पर तुमसे ज़्यादा ब्यूटीफुल नहीं होगी है ना। जुजू बोलती है नहीं, मेरी जो सिस्टर है वो ब्यूटीफुल और स्ट्रॉन्ग है। यू लो बोलता है तो वो कहाँ पे है? यू लो बोलता है वो एक्चुअली मेरे साथ ही थी काफ़ी ज़्यादा टाइम से, उसने अपने आप को डिस्गाइज करके रखा हुआ था ब्लू सी क्लैन के मेंबर की तरह। यू लो सोच रहा होता है एक पावरफुल हाई रैंकिंग ड्रैगन, वो भी ह्यूमन फॉर्म में, हमें रिक्रूट करना पड़ेगा इन दोनों को एक ही टाइम पे। मैं ये बोल सकता हूँ कि जो हैंडसम लोग होते हैं उनका बैड लक तो होता ही नहीं है। क्या ये गलत फहमी में जी रहा है? बाजू बोलती है तो क्या फादर और ब्रदर देखना चाहते हैं उसे? वो दोनों बोलते हैं ठीक है। जुजू बोलती है तो चलो मैं उसे बुलाती हूँ। जुजू जोर से चलाती है सिस्टर क्या तुम आगे हो? मतलब शांति ऐसे छाई होती है, तभी एकदम से रम्बलिंग स्टार्ट हो जाती है। एक बहुत बड़ा हमें गोल्डन ड्रैगन दिखाई देता है आसमान में। उस ड्रैगन को देख के मतलब यू इन लो भी हैरान हो जाता है और उसका फादर भी हैरान हो जाता है। और ड्रैगन होता है वो गर्ल की फॉर्म में आ जाता है और गाइस क्या हो रहा है, मतलब जॉनी नीचे आ जाता है नॉर्मली। यून लो को फादर बोल रहे होते हैं तो कुछ औसम है। यून लो बोल रहा होता है ये तो कुछ ब्यूटीफुल है, जुजू तुम सही बोल रहे थे, तुम्हारी जो सिस्टर है वो तो कुछ ज़्यादा ही प्रीटी है तुमसे भी। बाई जुजू एक्चुअली में गुस्सा होती है और बोल रही होती है फिर कि हाँ चलो खुश हूँ मैं तुम्हारी बात को सुन के। जॉनी आ रहा होता है उनके पास और बोलता है कि हेलो मेरा नाम लान है। गाइस मेरे को लग रहा है ऑथर ने नशे कर लिए गंदे वाले ही। यून लो आगे आ जाता है जल्दी से और बोलता है कि हेलो मिस, मतलब ब्यूटीफुल मिस लान, मैं सिटी लॉर्ड का फेवरेट सन हूँ, मेरा नाम हुआंग यीलोंग है, मेरे को ये विश्वास है कि हम पहले मिले हैं। जॉनी हैरानी से उसकी तरफ देख रहा होता है चुपचाप ही और बोलता है आहा मैंने तुम्हें पहले देखा है। यून ऐसे सोच रहा होता है कि मेरी dream girl love at first sight, ऐसा लग रहा है कि हम एक दूसरे के लिए पैदा हुए हैं। जॉनी सोच रहा होता है कि मेरी आवाज़ अजीब सी है, मैं ये होप करता हूँ कि ये मेरा मतलब पता ना लगाए। यून को फादर सोच रहा होता है ये बेवकूफ़ बच्चा मेरा, ये और कुछ नहीं कर सकता क्या, हर इंसान से लव एट फर्स्ट साइट कैसे हो जाता है इसे। जू सोच रही होती कि नहीं, क्या इसका क्रश आ गया जॉनी के ऊपर। यून लो जॉनी को ले चलता है बोलता है मिस लान चलो अंदर चलते हैं बात करते हैं डिटेल्स में। जॉनी बोल रहा होता है ठीक है। यून लो को फादर सोच रहा होता है एक इतना बड़ा ड्रैगन इसकी तरह और ऊपर से एक गोल्डन हेलो को एमिट कर रहा है, मतलब लाइट के सर्कल टाइप को, इसका मतलब कुछ ज़्यादा ही प्योर ड्रैगन ब्लड है इसके अंदर। और ऊपर से एक बहुत हाई ट्रांसफॉर्मेशन रेट था इसका ड्रैगन ट्रांसफॉर्मेशन प्रोसेस में, बॉडी की शेप भी बड़ी थी और इससे ये पता लगा सकते हैं हम कि जो कल्टीवेशन लेवल है वो जुजू से ऊपर का है। ये तो बहुत बड़ा ट्रेजर है हमारे लिए, हमें किसी भी तरीके से इसे कंट्रोल करना पड़ेगा। वो चले होते हैं ऐसे, जॉनी सोच रहा होता है जब से मैं ड्रैगन हॉर्स गैलेक्सी में आया था मुझे पता था कि काफ़ी ज़्यादा गोल्ड लेवल पावर हाउसेज होंगे यहाँ पे, मुझे अपनी वीकनेस के बारे में पता है, पर जैसे मैंने उड़ना स्टार्ट किया गोल्डन ड्रैगन किंग के पोस्चर में, मेरे को एक अजीब सी डिफरेंट फीलिंग आई। जो हुआंग यूलोंग है इसका कल्टीवेशन लेवल टाइटल डूलाओ के आसपास होगा, पर अब मैंने क्लियर फीलिंग ली कि मैं आसानी से इसे अपने पैर के नीचे दबा सकता हूँ। वो सोच रहा था कि जब से मेरी मेंटल पावर ब्रेक थ्रू हुई है स्पिरिचुअल लेवल में, तो अगर कोई एनिमी पावरफुल होगा तो मैं फील कर सकता हूँ, पर हुआंग यीलोंग जो है ये तो कुछ भी डेंजर को फील नहीं कर रहा है। ये शायद मेरे को लगता है कि ऐसा एडवांटेज है सिर्फ टियानलोंग स्टार में अवेलेबल होगा। और ऊपर से जो मेरी दो ड्रैगन किंग्स की ब्लड लाइन है उनका बहुत ज़्यादा सप्रेसिव इफेक्ट है ड्रैगन ब्लड लाइन्स के ऊपर, मतलब तुम्हें पता ही है काफ़ी पावरफुल ड्रैगन ब्लड लाइन का है, तो बाकी तो सब छोटी मोटी है इसके सामने। वो ऐसे बैठे होते हैं, यूलोंग का फादर बोलता है हेलो मिस लान, मैं हुआंग डाओ क्यू, मैं फैनलोंग सिटी का सिटी लॉर्ड हूँ। जॉनी बोल रहा होता है हेलो सिटी लॉर्ड, मुझे माफ कर दो मैंने अपनी आइडेंटिटी को रिवील नहीं किया अभी तक। बात यह है कि मैं जुजू को फॉलो कर रही थी उस टाइम पे, मैं कुछ ज़्यादा रीअश्योर्ड नहीं थी, मतलब मुझे सेफ सी फीलिंग नहीं आ रही थी। डाउकी बोलते ये नॉर्मल है, तुम्हें ऐसे करना चाहिए, मतलब जो चीज़ों से तुम फेमिलियर ना हो उस पर तुम्हें सस्पिशन नहीं रखना चाहिए। आओ मिस लान, इतने ज़्यादा लंबे टाइम बात करके तुम तुम्हें प्यास लग ही पड़ी होगी, ये लो पियो इसे। जॉनी सोच रहा होता है ये ड्रिंक द्वारा, वो ऐसे ग्लास को आगे कर रहा होता है, जॉनी पकड़ लेता है और पीने लग पड़ता है उस ग्लास को। जू सोच रही होती है कि ये ड्रिंक को ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है, जॉनी प्लीज एंड्योर करना इसे। डाउकी और जो यू इन लो होता है वो दोनों देख रहे होते हैं जॉनी की तरफ। जॉनी बोल रहा होता है मैं कुछ ज़्यादा प्यासा था, शुक्रिया तुम्हारी खातिरदारी के लिए। सो गाइस ये चैप्टर यहीं खत्म होता है, अब नेक्स्ट चैप्टर में मिलते हैं हम थोड़े दिनों के बाद, बिकॉज हम फिर से कैचअप कर चुके हैं रिसेंट एपिसोड तक। वैसे बोलने की जरूरत नहीं होती, मैं डालता उसी टाइम पे जब आगे होते चैप्टर्स। बाय।